प्यारे बच्चों, आदरणीय साथियों, नमस्कार। आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। प्यारे बच्चों व आदरणीय साथियों, आप सभी को पता है कि 17 नवंबर को NMMS का एग्ज़ाम जो है वो होना निश्चित हुआ है और उसके जो एडमिट कार्ड है आज 6 नवंबर को जारी कर दिए गए हैं। तो हमें एडमिट कार्ड जो है वो कलर प्रिंट निकालना है, उसका कलर्ड प्रिंट कैसे हम निकाल सकते हैं, तो उसके लिए हमें क्या करना है, आपको अपने मोबाइल या कंप्यूटर के अंदर क्रोम ब्राउज़र देखना है, जहाँ पर मैंने सर्किल किया है, तो उसके ऊपर आपको क्लिक करना है और सर्च बार के अंदर यहाँ पर आपको क्या करना है, HBSE लिखना है। क्या लिखना है, HBSE। तो मैंने यहाँ पर लिखा HBSE। HBSE लिखते ही सबसे ऊपर ये आपको दिखाई दे रहा है, इस पर हमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो इस तरीके का इंटरफेस आएगा, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर मेन वेबसाइट लिखा हुआ आएगा, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नीचे की तरफ हमें स्क्रॉल करते जाना है। तो यहाँ पर आपको कहीं पर लिखा हुआ दिखाई देगा NMMS, तो उस पर ही हमें क्लिक करना है। थोड़ा सा मैं यहाँ पर इसको बड़ा कर लेता हूँ। ऊपर नीचे हम इसको जब स्क्रॉल करेंगे तो हमें NMMS admit card यहाँ पर दिख जाएंगे। ये देखो, ये यहाँ पर ऊपर की ओर ही था, हम नीचे चले गए थे। यहाँ पर डाउनलोड एडमिट कार्ड लिखा हुआ है ना, मैं कलर चेंज कर लेता हूँ, ये वाला, ये वाला है, ठीक है। इस पर हमें जाना है और क्लिक करने के बाद नेक्स्ट इंटरफेस हमारे सामने इस तरीके से खुल के आएगा, डाउनलोड एडमिट कार्ड। तो इस पर जैसे ही हम क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद हमारे सामने यहाँ पर ऑप्शन आते हैं, स्टूडेंट नेम, फादर्स नेम से भी हम सर्च कर सकते हैं। अगर आपके पास आधार कार्ड है तो उससे भी सर्च कर सकते हैं। अगर आपको मोबाइल नंबर याद है आपने कौन सा डाला था, उससे भी सर्च कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर मैं मोबाइल नंबर से आपको दिखाऊंगा, तो मैंने यहाँ पर मोबाइल नंबर डाला है, वो मैं यहाँ डाल देता हूँ। जैसे मैंने ये मोबाइल नंबर डाला है और मैं सर्च बार में जाता हूँ तो यहाँ पर आप देखो इस तरीके से आपको शो होगा। जैसे हंसिका ये लड़की है गोपीराम की, यहाँ पर इसका एडमिट कार्ड है वो दिखने लग गया है। और जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा, ये देखो आपके सामने जो एडमिट कार्ड है शो होने लगेगा। और यहाँ पर प्रिंट एडमिट कार्ड पर जब आप क्लिक करोगे तो प्रिंट निकल आएगा। और यहाँ से ही आप यहाँ प्रिंट पर जब क्लिक करोगे तो यहाँ से आप सेव पीडीएफ, तो अपनी पीडीएफ भी अपने मोबाइल के अंदर सेव कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आप जान गए होंगे कैसे हमें एडमिट कार्ड जो है वो डाउनलोड करना है। धन्यवाद।